क्वेश्चन बड़ा सिंपल है बट बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ठीक है। और क्योंकि आमतौर पे हमने क्वेश्चन वैसे किए नहीं होते तो हम उसमें जो है वो फंस जाते हैं ना। सपोज करो तुम्हें ये दे रखा है यहाँ पर, ये young double slit experiment है, ठीक है, और तुम्हें ये बोल दिया कि ये स्क्रीन जो है ना, ये स्क्रीन का डिस्टेंस कांस्टेंट नहीं है, ये बदल रहा है, फाइव मीटर पर सेकेंड से ये डिस्टेंस बदल रहा है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस जो है वो डी है, ठीक है। पांच ना लेने के बजाय तुम वी ले सकते हो, तो वी ले लोगे ज्यादा बेहतर हो जाएगा, तो अपने को अननोन के फॉर्म में काम नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब ये अननोन के फॉर्म में काम कर लेंगे, तो इसको मैं पांच की बजाय इसको मैं वी ले लेता हूँ, ठीक है। तो इसको ये वी मीटर पर सेकंड से ये स्पीड जो है वो तुम्हारी चेंज हो रही है, ठीक है। तो इसने पूछा है यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, बेसिकली क्वेश्चन इसने पूछा है find speed of first maxima या सेकंड मैक्सिमा, जो भी बोले वो दे सकता है। Find speed of first maxima, maxima बोल सकता है, मिनिमम बोल सकता है, कुछ भी बोल सकता है। व्हेन uh, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस जो है वो डी होगा, ठीक है। When distance between, अब ये तो कंटिन्यूसली चेंज होगा ना इन दोनों के बीच का distance, when distance between slit and screen is d, ठीक है। तो अब देखो इस कैसे सॉल्यूशन करेंगे इसका, बड़ा ही सिंपल सवाल है, लेकिन क्योंकि हमने कभी नहीं किया होगा तो फिर हम फंस जाएंगे वहां पे, हमें एकदम से neet में जो है वो सूझेगा नहीं कि हम ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, सॉल्यूशन में चलते हैं। देखो जरा क्वेश्चन समझ में आया सभी को? क्वेश्चन क्या है कि इन दोनों के बीच का डिस्टेंस डी है, स्लिट्स के बीच का, लाइट जो है लैम्डा की आ रही है, स्क्रीन जो है भाग रही है आगे we metre पर सेकंड से, तो दोनों के बीच का डिस्टेंस जब डी है, ठीक है, अब ये बदलेगा डिस्टेंस यहाँ पे, तब तुम्हें बताना है कि फर्स्ट ऑर्डर के मैक्सिमा का स्पीड कितना हुआ। जाहिर सी बात है अगर डी बदलेगा, तुम जानते हो भाई जो हाइट होती है उसकी वो होती है लैम्डा डी बाई डी, ये हाइट होती है। तो अगर डी बदलेगा तो ये हाइट बदलेगी, ये हाइट बदलेगा तो इसका स्पीड आएगा। स्पीड कौन सी डायरेक्शन में आएगा? स्पीड इसका आएगा वाई डायरेक्शन में। तो इसमें मैं कैसे काम करूंगा बच्चों, इसे मैं पहले इसको लिख दूंगा y is equal to lambda d by d। इसमें कोई वेरिएबल है? लैम्डा तो वेरिएबल नहीं है, स्मॉल डी तो वेरिएबल नहीं, क्या वेरिएबल है? ये इन दोनों के बीच का डिस्टेंस वेरिएबल है। इसको मैं यहाँ पर डी ना लिख करके एक्स लिखूंगा। तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा मॉडिफाई कर लेता हूँ। तो मैं इसको यहाँ पे क्या लिखूंगा बच्चों, मैं यहाँ पर इसको डी ना लिख करके मैं यहाँ पर इसको एक्स लिखूंगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर इसको लिख दिया एक्स। अब अगर तुम्हें ये पता करना है कि ये वाई कैसे बदल रहा होगा, ठीक है, अगर हमें सेकंड मैक्सिमा होता तो हम यहाँ पर two lambda x by d लिखते, मिनिमा होता तो उसके कोरस्पॉन्डिंग लिखते, ठीक है। तो ये वाई कैसे बदल रहा है भाई, जो ये अगर ऊपर जाएगा या नीचे आएगा तो बेसिकली क्या हो गया, वाई का बदलने का रेट हो गया ना, तो इसका जो स्पीड है वो basically d y by d t कहलाएगा। तो d y by d t हमारा कितना हो जाएगा बच्चों, लैम्डा बाई डी, और ये हो जाएगा, ये दोनों कॉन्स्टेंट है तो ये हो जाएगा d x by d t, तो ये हो जाएगा तुम्हारा स्पीड ऑफ पहले ऑर्डर का मैक्सिमा, जो कि हो जाएगा लैम्डा बाई डी, और D x by D T क्या है, ये एक्स कैसे बदल रहा है, तो ये कैसे बदल रहा है, ये स्क्रीन वी मीटर पर सेकंड से आगे भाग रही है तो उसी रेट से ये एक्स बदल रहा है, तो वो हो जाएगा वी। तो ये आ जाएगा तुम्हारा लैम्डा डी बाई वी आ जाएगा, ठीक है। तुम चाहो तो सेकंड का लगाओगे तो टू हो जाएगा, मिनिमा का लगाओगे तो जो भी है टू एन माइनस वन है ना, वहाँ से हम कर लेंगे, तो मे बी वो two n minus one by two से वहाँ से कर लेंगे, ठीक है। समझ में आ गया ना। अगर बाई चांस ऐसे स्पीड वगैरह में आ जाए तो कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। तो हम ऐसे ये वाला काम कर सकते हैं, ठीक है। होपफुली तुम्हें समझ में आ गया हो। इस तरह के क्वेश्चन से जो है वो अगर ना देखा हो तो फंस जाते हैं बच्चे, सोचते हैं अरे ये तो हमने कभी किया ही नहीं, है ना, ये तो सर ने कराया ही नहीं। तो इसमें कुछ करवाने का नहीं है, बस दिमाग लगाना है। जब भी स्पीड निकालना है तो डिस्टेंस को लिख दो, उसको डिफरेंशिएट कर दो।